दोस्तों, स्मॉल कैप कंपनियों में पब्लिक की जो तबाही हुई है, उसके बाद सरकारी क्षेत्र की कंपनियां भी टूट सकती हैं। उनके बारे में खतरे की घंटी बजाने के पहले दोस्तों जरा ध्यान से सुनिएगा। आज से कुछ दिनों पहले ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के शेयर्स बहुत तेजी से ऊपर चढ़ रहे थे। तब हम सभी ने बार बार डिस्कशन किया था कि चुनाव सामने खड़े हैं, पेट्रोल डीजल के दाम काटे जा सकते हैं। अब आप देख लीजिए अखबारों में यही हुआ है। परिणाम स्वरूप ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के शेयर्स टूट रहे हैं। इसके सामने कच्चे तेल के दाम भी ऊपर चढ़ रहे हैं। मतलब ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के शेयर्स में जो उछाल आया था उसको मेंटेन करने में, उसको आगे बढ़ाने में अब दिक्कत आएगी। इसलिए यदि आपका ऑयल मार्केटिंग कंपनियों में ऊपरी लेवल पर निवेश है तो मान्यवर थोड़ा सजग और चौकन्ने रह जाइएगा, कहीं आपके साथ अब पछताएं होत का जब चिड़िया चुग गई खेत वाली कहावत सिद्ध ना हो जाए। रही बात दोस्तों सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जो पीएसयू कंपनीज हैं उनका इंडेक्स पिछले एक साल में नब्बे फीसदी का मुनाफा दे चुका है। एक तरफा सीधी उछाल आई है, बीच में कोई मीनिंगफुल करेक्शन भी नहीं आया। परिणाम स्वरूप सपोर्ट लेवल बहुत नीचे है। Modi साहब फिर से चुनाव जीतेंगे, इसी उम्मीद में लोग बाग चढ़े हुए हैं पीएसयू कंपनीज पर। Modi साहिब की विजय होगी ऐसा अनुमान हम भी लगाते हैं, ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं। किंतु मान्यवर ध्यान रखिएगा, एक परसेंट आधा परसेंट ही सही, लेकिन अगर चुनाव के रिजल्ट अप्रत्याशित आए, कुछ उल्टा पुल्टा हो गया, तो सबसे ज्यादा बड़ा क्रैश पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के ईटीएफ में, इंडेक्स में आएगा। दूसरे शब्दों में जो भी पीएसयू कंपनीज हैं जैसे कि NTPC, Coal India, ONGC, Oil India, PFC, REC, उनके शेयर्स भी खिसक सकते हैं। इसलिए दोस्तों यदि आपने central public sector enterprises ETF में निवेश कर रखा है, इन सरकारी कंपनियों में निवेश किया हुआ है, तो आप ऊपरी लेवल पर थोड़ा सजग और चौकन्ना रहिएगा। यदि गिरावट आती है तो आपके लिए बेहतर होगा कि इससे पहले कि आप ट्रैप हो जाएं, टुकड़ों में बेचकर कैश रिजर्व इन शेयर्स में भी बिल्ड कीजिए ताकि नीचे गिरावट पर आप और अधिक माल खरीद सकें। ऊपरी लेवल पर काफी अच्छा प्रॉफिट बन गया है तो थोड़ा बहुत कैश रिजर्व सिर्फ पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के लिए बिल्ड करना अकलमंदी का सौदा साबित हो सकता है। और दोस्तों अगर ये पब्लिक सेक्टर शेयर ना भी टूटे तो भी अगले एक दो महीने तक तो ये कंसोलिडेट ही करेंगे।
चुनाव के पहले कौन सा बड़ा अनाउंसमेंट होने वाला है आप बताइए। अभी तो गर्दा उड़ेगी चुनावों की, इसलिए अगर आपने कैश रिजर्व बिल्ड कर लिया तो उसको आप लिक्विड फंड्स में जैसे कि लिक्विड बीज, लिक्विड केस ईटीएफ में डिप्लॉय कर दीजिए, तो एक दो महीने के लिए कम से कम ब्याज तो मिल जाएगा आपको। और अगर इस बीच ये कंपनियां टूटी तो तो भाई साहब सोने पर सुहागा हो जाएगा। इन कंपनियों का भविष्य उज्जवल है, ऐसा हमारा भी मानना है। इसलिए थोड़ा सा रिस्क मिटिगेशन करने में कोई बुराई नहीं है। हाँ, यदि आपके पास पैसे का बराबर इनफ्लो आ रहा है, भविष्य में आपके पास ये शेयर खरीदने के लिए पैसा उपलब्ध हो जाएगा, आप गिरावट में खरीदने के लिए तैयार हैं, तो आप भले ही कैश रिजर्व ना भी रेज करें, कोई दिक्कत नहीं। मुद्दे की बात दोस्तों यह है कि सब कुछ अच्छा होगा, प्रॉफिट बनता रहेगा, हम भी यही चाहते हैं। लेकिन अगर बुरा केस अनफोल्ड हुआ तो हमें कौन बचाएगा मान्यवर? जब मार्केट में सब लोगों के मुंह लटके होंगे तो आपके मुंह पर मुस्कान केवल तभी होगी जब आपके पास अच्छा कैश रिजर्व बिल्ड होगा लिक्विड फंड्स में। रही बात दोस्तों Share Market की उठापटक में, यदि आपको खरीदने बेचने के लिए हमारी रिकमेंडेशन चाहिए तो इसी वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन दिया गया है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी हमारे चैनल की प्रो इन्वेस्टर मेंबरशिप ले लीजिएगा महोदय।